नमस्कार दोस्तों, Knowledge IQ में आप सभी का स्वागत है, मेरा नाम है शशांग लखेर और इस वड़ में हम बात करने वाले हैं, जो बांग्लादेश में प्रोटेस्ट हो रहे हैं उसके लिए, बांग्लादेश के जो लोग है वो चाइना के लिए यहां पर प्रोटेस्ट कर रहे ह तो उसी के बारे में आज हम देखेंगे, मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊँगा कि उगुर मुस्लिम कौन है और इनका रोल क्या है, उसके पहले आप जो है चैनल को सब्स्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, यह आर्टिकल एकनॉमिक्स टाइम्स का है, सारी इसलामिक पार्टीज हैं, जो सिविल सोसाइटी ग्रॉप हैं, जो एंजियोज हैं, वो यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और एक इंपोर्टेंट बात है कि बांगलादेश की सरकार विलकुर यहाँ पर इसके पक्ष में है, क्योंकि बाकी देश अगर आप देखो यह चीज जो है, कर रहा है बांगलादेश, इस पे एक और आर्टिकल में आपको देखाता हूँ, यह आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का है, बांगलादेश, बांगलादेशीत होल्ड, डिमोंस्ट्रेशन इन धाका, टू मार्ग, तियानमिन मैसेक्यर अनिवर्सरी, सो इस यहाँ पे जो है, उसको लेकर यहाँ पे, जो है, जो उगुर मुस्ल्म के लिए जैनोसाइट किया जाता है, जिस तरीके का चाइना में उन सब के लिए जो है यहाँ पर यह पर प्रोटेस्ट किया जा रहा है तो बेसे के लिए यहाँ पर त्यानमें मेसिकेर को जो है यहाँ पर उसी की बेहाफ मतलब उसको भी यहाँ पर रखा जा रहा है और उसके साथ साथ जो उगूर मुसलिम है उनके लिए पर प तो बहुत सारी चीज़े हैं और सब जो है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा अब आपके मन में यह भी कोशन आ रहा होगा कि चाइना में मुस्लिम की आपादी होगी कितनी होगी बहुत ही कम होगी आपको लग रहा होगा बट ऐसा है नहीं मैं आपको अभी आपको मार्ट से मांक किया गया है यहां पे आगार आप देओको उगर मुस्लिम रहते हैं और मुस्लिम का यह वाला एरिया है यहां पे यह लोग रहते है और यही पर इनकी दोमिनें सबको देखने को मिलती है और यहीं पर इनके साथ जो है एक तरीगे का जैनोसाइट किया जाता है इनको बहुत जादा प्रताडित किया जाता है अब आज के समय जो बहुत सारी इस्लामिक पार्टीज हैं सिविल सोसाइटी ग्रोप हैं एंजियोज हैं वो यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं जो उगर जो डोपा डे है वो यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है तो उगर कम्यूनिटी जो है उनके लिए यहाँ पर यह सब किया जाता है अब यह पांच माई को हर साल उगर कम्यून cultural heritage को यहाँ पर बचाने के लिए यह लोग जो है यहाँ पर protest कर रहे हैं यहाँ देख सकते कुछ इस तरीके का hat आपको देखने को मिलेगा so basically यह जो hat है यह उगुर muslim यहाँ पे पहनते हैं अब हाली में अगर आप देखोगे तो इन सब का reason क्या है मतलब उगुर muslims को जो है चाइना यहाँ पर क्यों परिशान करता है और चाइना के जो लोग है वो यहाँ पर क्यों उनको जो है इस तरीके का treatment देते हैं तो देखो जो जिंग्जियां conflict इसको इस नाम से जाना जाता है इसको उगुर चाइनीज conflict के नाम से भी जाना जाता है यह दोनों जो है ethnic conflict हमको देखने को मिलता है जो North West Autonomous Region इंग्जियां वहां पर वहां पर आपको उगुर्स सारे mleatants यहां पर खड़े होगे क्यidi चाइना जो है यहां पर बहुत जादा नरसंगार करता था लोगों को रेप पर परिशान करता था फीं기 के साथ यह यह रेप किये gw मनौत्ग कीवा हाँ है उन्होंने Chinese people की ऊपर attack कर दिया मैं ॑र इसके बाद बहुत ही बड़ा conflict हमको देखने को मिला और इसके बाद चाइना के जो लोग है यहाँ पे बिलकुल इनको जो है आप पर परिशान करने लगे मतलब जो militant group है किया सब उन्होंने था लेकिन जो normal लोग है जो सीधे साधे लोग है उनको भी जो है आप आज परिशा अब यहीं पर बात आती है त्यानमिन की तो देखो त्यानमिन जो है वहाँ पर समझ दो जो चाइना की communist party उन्होंने बहुत सारे जो है लोगों को यहाँ पर मरवा दिया था जैसे जलिया वाला बाग था ठीक है भारत में जलिया वाला बाग था वैसे यहाँ पर त्यानमिन एक conflict हुआ था त्यानमिन एक जगय है चाइना में वहाँ पर बहुत सारे जो चाइनीज लोग है हजारों की संख्या में यहाँ पर जो डेमोक्रिसिक डेमांड कर रहे थे उनको मार दिया गया था तो तब से जो है उसको त्यानमिन जो है स्क्वेर और त्यानमिन conflict के नाम से जाना जाता है और त्यानमिन conflict का जो डे है वो यहां पर छोड़ देना चाहिए और इस जैनोसाइट को आप खतम करो अब यहां पर अगर आप दो करी 2 million उगोर जो है और भी minority जो है यहां पर देखने को मिलती है मतलब यहां पर इनका यह कहना है कि जो डेटेंशन सेंटर है वहां पर बहुत थी यूज लेबल पर उगोर जो है यहां पर रहते हैं और बेसिकली यहां पर इनको sexual abuse का सामना करना पड़ता है और force जो sterilization है वो यहां पर देखने को मिलता है तो बेसिकली काफी जो है समस्या उनको जहलनी पड़ रही है और यहां पर अगर आप देखोगे तो उगोर को जो है यहां पर basic human need जो है वो भी यहां पर नहीं दी जाती है उनको proper treatment नहीं दिया जाता है उनको punishment दी जाती है imprisonment without food मतलब बिना खाने पीने के जो है आपको यहां पर रहना पड़ेगा उनको इस तरीके की जो है treatment यहां पर दी जाती है इसके अलावा जो उगोर का birth rate है वो भी आपको बहुत जादा ही कम देखने को मिलेगा मतलब Chinese के हिसाब से अगर आप देखोगे वहां का data तो बहु हाँ पर simple आप यह समझ सकते हो कि चाइना में सिर्फ और सिर्फ dictator ship है तो यह थांत इस वीडियो का और उमीद करता हूं कि आपको जो है काफी को जानने को मिला होगा उकुर मुसलिम के बारे में इसके लावा जो 93 जैनोसाइड है उसके बारे में तो यह थांत इस वीडियो क सुने के लिए बहुत धनिवात जै हिंद जै भारत